बच्चों good morning,
Good morning sir.
happy new year. और इस साल में, नए साल में नई नौकरी लेके दिखा दो, ठीक है, डन है। नई नौकरी का मतलब जो भी आपकी पहली नौकरी होगी उसे लेके दिखा दो, डन है बच्चों, ठीक। इसके अलावा तो बाकी बातें जो है बाद में कर लेंगे, डन है। तो बच्चों अगली जो हेडिंग मैंने आपको डलवाई है ना, वो डलवाई है Syllogism चैप्टर। क्या है? Syllogism, ठीक। जिसका ये लगा लो कोई भी एग्जाम उठा लो आप, कोई भी एग्जाम, ठीक, कोई का मतलब कोई भी इस दुनिया में, मैं अगर भारत के बारे में बात करूं, इंडिया के बारे में, इंडिया में जितने भी कॉम्पिटिशन एग्जाम होते होंगे ना, क्लियर, जो नॉन टेक्निकल है एक तरीके से, ठीक, उस हर एग्जाम के अंदर इस चैप्टर से जो है ना क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं। क्लियर बच्चों, डन। एसएससी की बात कर लो, डीएसएसबी की बात कर लो, या किसी भी एंट्रेंस एग्जाम के बारे में बात कर लो, हर एंट्रेंस एग्जाम में, हर कंपटीशन के एग्जाम में, एसएससी, डीएसएसबी, केवीएस, एनवीएस, हर एग्जाम में इस चैप्टर से जो है ना क्वेश्चन पूछे जाएंगे। डन है बच्चों, क्लियर। तो बच्चों सबसे पहली बात, Syllogism हिंदी में बोल दिया न्याय निगमन, ठीक है, हिंदी में क्या बोल दिया बच्चों? Syllogism या न्याय निगमन, ठीक है, ये हमें बात समझ में आ रही है। अब जब हम बात करेंगे ना Syllogism चैप्टर के बारे में, ठीक है, जो मुझे लगता है वो मुझे ये लगता है कि भाई कोई भी बच्चा अगर इस चैप्टर को फर्स्ट टाइम करेगा तो शायद उसको इस क्वेश्चन में सबसे पहली जो प्रॉब्लम होगी वो ये होगी कि क्वेश्चन को पूछने का तरीका क्या है और क्वेश्चन एक्चुअल में है क्या। उसका रीज़न क्या है, क्योंकि Syllogism जैसा जो वर्ड है ना, वो मेरे ख्याल से, ठीक, आपका पता नहीं, मैं अपने अपने पॉइंट ऑफ व्यू से अगर बात करूं तो उसको हम जनरली यूज़ नहीं करते। Syllogism किस किस ने सुना है भाई, आज से पहले किस किस ने सुना है? ठीक, कुछ गिने चुने बच्चों ने ही हाथ उठाया है। Syllogism के बारे में अगर मैं बात करूं तो उसको हम जनरली लाइफ में यूज़ नहीं करते हैं। डन है बच्चों, क्लियर। तो सबसे पहली जो प्रॉब्लम आपको आ रही है वो ये आ रही है कि भाई क्वेश्चन होता क्या है, किस तरीके से पूछा जाएगा और किस तरीके से अप्रोच करा जाएगा। डन है बच्चों। देखो जब हम बात करेंगे Syllogism के बारे में या सिलोक्स के बारे में, तो Syllogism में क्या होगा बच्चों, एक स्टेटमेंट दी गई होगी, स्टेटमेंट के बाद क्या दिया गया होगा बच्चों, कंक्लूजन दिया गया होगा। स्टेटमेंट के बेसिस पर जो कंक्लूजन दिया है उसके बारे में हमें पता करना है कि कौन सा कंक्लूजन सही है और कौन सा कंक्लूजन गलत है। डन है बच्चों, कौन सा कंक्लूजन सही है और कौन सा कंक्लूजन गलत है। जो कंक्लूजन सही होगा उसे हम क्या बोल देंगे बच्चों, फॉलोज, और जो बच्चों गलत होगा उसे हम क्या बोल देंगे बच्चों, अनफॉलोज। डन है। जो सही होगा उसे हमने क्या बोला है, फॉलोज, और जो गलत होगा बच्चों उसे हम क्या बोलेंगे, अनफॉलोज। आ रही है बात समझ में, कोई दिक्कत में का? ठीक। अब इस चैप्टर को हम करेंगे बच्चों वेन डायग्राम मेथड से। किस मेथड से? Venn diagram. Clear? Venn diagram का अभी मैंने आपको मतलब बताया कि कोई भी इंफॉर्मेशन दी गई है उस इंफॉर्मेशन का ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन जो है उसे हम क्या बोल देते हैं बच्चों, वेन डायग्राम बोल देते हैं। उसको हम क्या बोलेंगे? वेन डायग्राम बोलेंगे। डन? तो बच्चों जो बातें हमने वेन डायग्राम चैप्टर में सीखी उन बातों का यहाँ पर कहीं पर भी कोई यूज नहीं होगा। क्लियर? तो जो बच्चे वेन डायग्राम की क्लास में नहीं थे वो इस बात को अपने दिमाग से पहले निकाल दो कि अगर हमने वेन डायग्राम नहीं कराया, मतलब अगर हमने वेन डायग्राम नहीं करा तो सिलोक्स हमें समझ में नहीं आएगा। क्लियर? क्योंकि वेन डायग्राम और सिलोक्स का आपस में कोई रिलेशन नहीं है, लेकिन क्वेश्चन करने का जो मेथड रहेगा वो क्या रहेगा? वेन डायग्राम रहेगा। आ रही है बात समझ में? क्लियर? तो बच्चों क्वेश्चन कंप्लीट क्या बन गया कि जो स्टेटमेंट दी गई है हमें उस स्टेटमेंट की हेल्प से हम क्या करेंगे बच्चों, अपने वेन डायग्राम को ड्रॉ करेंगे। क्लियर? और उस वेन डायग्राम के बेसिस पर चेक करेंगे कि कौन सा कंक्लूजन सही निकल रहा है और कौन सा कंक्लूजन गलत निकल रहा है। डन है बच्चों? और जो कंक्लूजन सही होगा उसे हम क्या बोल देंगे? फॉलोज। और जो कंक्लूजन गलत होगा बच्चों उसे हम क्या बोल देंगे? अनफॉलोज। क्लियर है बच्चों? डन है? तो चैप्टर को मतलब Syllogism के क्वेश्चन को हमने दो पोर्शन में डिवाइड कर दिया, एक हो गई स्टेटमेंट और स्टेटमेंट के बाद क्या हो गई बच्चों? कंक्लूजन। तो सबसे पहले हम बात करेंगे स्टेटमेंट्स के बारे में कि स्टेटमेंट की हेल्प से, अगर मैंने आपको बताया कि स्टेटमेंट की हेल्प से हमें वेन डायग्राम ड्रॉ करना सीखना है, तो सबसे पहले हम ये देखेंगे कि किसी स्टेटमेंट के लिए किस तरीके से हम वेन डायग्राम को ड्रॉ कर सकते हैं। डन है बच्चों? हटा दो सिस्टम। जब हम बात करते हैं ना स्टेटमेंट के बारे में, तो स्टेटमेंट सबसे पहली बात क्या होता है? 100% ट्रू होता है। क्या होता है? 100% ट्रू। 100% ट्रू का मतलब क्या है कि जो भी बातें स्टेटमेंट में दी गई है, चाहे वो जनरली फैक्ट से डिफरेंट ही क्यों ना हो, उन्हें हमें क्या मान के चलना है? 100% ट्रू मान के चलना है। जैसे अगर मैं आपके सामने एक एग्जांपल रखूं, मान लो एक स्टेटमेंट मैंने बोल दी कि ऑल चेयर्स are tables, सभी चेयर्स क्या होती हैं? टेबल्स होती हैं। जनरली अगर मैं सोचूं तो कोई भी चेयर क्या नहीं होती, टेबल नहीं होती। लेकिन अगर ये स्टेटमेंट हमारे क्वेश्चन के अंदर दी गई है और स्टेटमेंट के बारे में मैंने आपको बोला है कि स्टेटमेंट को हमेशा आप क्या मान के चलेंगे? 100% ट्रू, तो ये बात जो है बच्चों क्या हो जाएगी आपकी, सही हो जाएगी। आ रही है बात समझ में? स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग। क्लियर? मैं अगर बोलूं कि ऑल मार्कर्स are helicopters, सारे मार्कर जो है वो क्या होते हैं? हेलीकॉप्टर। जनरली अगर मैं सोचूं तो कोई भी मार्कर क्या नहीं होता, हेलीकॉप्टर नहीं होता। और अगर कोई भी मार्कर हेलीकॉप्टर नहीं होता, लेकिन अगर ये स्टेटमेंट में दिया है तो स्टेटमेंट हमें क्या माननी है? 100% ट्रू माननी है। आ रही है बात समझ में? क्लियर? अगर सोचो ऐसा होता कि सारे मार्कर हेलीकॉप्टर होते तो मैं लिख के यहीं छोड़ देता मार्कर को, उड़ता रहता, फिर यहीं से उठा लेता, फिर लिखता रहता। चलो बच्चों, क्लियर? तो बच्चों यहाँ अगर हम बात करेंगे स्टेटमेंट के बारे में, 100% ट्रू का मतलब समझ में आया, ठीक। अब जब हम बात करते हैं ना स्टेटमेंट के बारे में, तो स्टेटमेंट को बच्चों हम 4 पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। कितने पार्ट्स में? 4 पार्ट्स में। क्योंकि जब हम बात करते हैं स्टेटमेंट के बारे में, स्टेटमेंट हमारे पास होती है कितनी बच्चों? 4। कितनी होगी? 4। फर्स्ट स्टेटमेंट है बच्चों आपकी ऑल, सेकंड स्टेटमेंट है बच्चों आपकी नो, और थर्ड स्टेटमेंट के बारे में अगर हम बात करें तो थर्ड स्टेटमेंट जो है बच्चों वो होती है आपकी सब। क्या होती है? सब। और यहाँ जो ये स्टेटमेंट है बच्चों ये हमारी होगी सब not. Clear है बच्चों? Some not. First statement all, second no, third some और फोर्थ क्या हो गई? Some not. इन्हीं की हेल्प से हमें क्या सीखना है, किसी स्टेटमेंट के लिए वेन डायग्राम किस तरीके से ड्रॉ करा जाता है। और ये बात समझ में क्लियर? बारी बारी से हर एक स्टेटमेंट के बारे में मैं आपको बताकर चलूंगा कि किस तरीके से किस स्टेटमेंट के लिए वेन डायग्राम ड्रॉ कैसे करा जाता है और उससे हमारी क्या कंक्लूजन्स निकल सकती है। आ रही है बात समझ में? क्लियर? तो बच्चों सबसे पहले बात करते हैं ऑल के बारे में, ठीक है, कि ऑल का जो वेन डायग्राम होगा वो किस तरीके से ड्रॉ करा जाएगा और हमें उसके अंदर किन बातों को ध्यान में रखना होता है। डन बच्चों? अब जब हम बात करते हैं ना किसी स्टेटमेंट के बारे में और किसी स्टेटमेंट के वेन डायग्राम के बारे में, तो किसी भी स्टेटमेंट के जब हम बात करेंगे वेन डायग्राम को लेकर, तो किसी स्टेटमेंट को लेकर दो प्रकार के डायग्राम बनाए जा सकते हैं। कितने प्रकार के? दो प्रकार के बच्चों। एक होता है किसी स्टेटमेंट के लिए बेसिक डायग्राम और बच्चों एक होता है पॉसिबल डायग्राम। क्लियर है? एक क्या होता है बेसिक डायग्राम और एक क्या होता है बच्चों पॉसिबल डायग्राम। क्लियर? ये बेसिक क्या है, पॉसिबल क्या है, इन सभी को मैं एक स्टेटमेंट की हेल्प से अगर समझाऊंगा तो आपको अच्छे तरीके से समझ में आ सकेगा। बातें क्लियर है बच्चों? डन। मान लो मैं अगर बात कर रहा हूं यहाँ पर ऑल के बारे में और ऑल को लेकर मैंने मान लो एक स्टेटमेंट लिख दी, मैंने स्टेटमेंट लिख दी बच्चों ऑल ए आर बी। क्या लिख दिया बच्चों? ऑल ए आर बी। जितने भी ए है वे सारे के सारे क्या है बच्चों? बी है। क्लियर? मैंने आपको बताया कि जब हम बात करेंगे ऑल के बारे में तो ऑल का मतलब क्या होता है बच्चों? 100% पॉजिटिव रिलेशन। मतलब क्या हुआ कि जिनके बीच में ऑल का रिलेशन है उनके बीच में क्या है? 100% पॉजिटिव रिलेशन है। बात समझ पा रहे हैं आप मेरी? डन। मैंने एक डायग्राम ड्रॉ करा जो किसे रिप्रेजेंट करता है बच्चों? ए को। क्लियर? और क्योंकि बोला गया है कि सारे ए जो है वे क्या है आपके बी हैं, तो जितने भी ए होंगे वे सारे के सारे किसके अंदर आ जाएंगे बच्चों? बी के अंदर। तो ऑल ए जो है वे क्या बन गए बच्चों? बी बन गए। डन है? तो ये हमने बना दिया ऑल की स्टेटमेंट को लेकर एक बेसिक डायग्राम। क्या बना दिया बच्चों? Basic diagram. तो बेसिक डायग्राम का मतलब बताऊं यहां से मुझे क्या समझ में आया? बेसिक डायग्राम का एक सिंपल सा मतलब ये समझ में आया कि बेसिक डायग्राम क्या है कि जो भी स्टेटमेंट दी गई है उस स्टेटमेंट का जो सीधा सीधा मतलब आपको निकाल के दे दे उस डायग्राम को हम क्या बोलते हैं बच्चों? Basic diagram. आ रही बात समझ में? अब जब हम बात करते हैं ना पॉसिबल डायग्राम के बारे में, तो पॉसिबल डायग्राम का मतलब होता है बच्चों सेड प्लस अनसेड, मतलब सेड प्लस अनसेड का मतलब कि ऐसा डायग्राम जो किसी स्टेटमेंट की कही गई बातों को भी रिप्रेजेंट करे और उन बातों को भी रिप्रेजेंट करे जो क्वेश्चन के अंदर या जो स्टेटमेंट के अंदर नहीं बोली गई। बात क्लियर है बच्चों? उसे हम क्या बोलते हैं बच्चों? Possible diagram. अब अगर इसी स्टेटमेंट का मैं पॉसिबल डायग्राम बनाना चाहूं तो इसका पॉसिबल डायग्राम कैसे बन सकता है? क्या बोला गया बच्चों? All A R B. मैंने एक डायग्राम ड्रॉ करा बच्चों, ए, और उसके बाद बोल दिया सारे ए जो है वे क्या है? बी है। और सारे ए अगर बी है तो अगर मैं ए और बी को एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप करा दूं तो इनके बीच में क्या रिलेशन बन जाता है बच्चों? A is equals to B। भाई जब मैंने ए और बी को एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप करा दिया तो इनके बीच में क्या रिलेशन बन गया बच्चों? A is equals to B। और जब हम इक्वल का रिलेशन लेके चल रहे हैं तो इक्वल का मतलब क्या है कि सारे के सारे ए जो है वे भी बी हो सकते हैं और सारे के सारे बी जो हैं वो भी क्या हो सकते हैं? ए हो सकते हैं। लेकिन जब हमने इसी स्टेटमेंट का बेसिक डायग्राम बनाया बच्चों, यहाँ पर सारे ए तो बी है लेकिन सारे बी जो हैं वो तो ए नहीं है ना। क्लियर? तो इसीलिए मैंने पॉसिबल डायग्राम को क्या बोला गया है बच्चों, क्या कहा है? सेड प्लस अनसेड, जो कही गई और ना कही गई बातों को रिप्रेजेंट करेगा उसे हम क्या बोल देंगे बच्चों? पॉसिबल डायग्राम बोल देंगे। आ रही बात समझ में? डन। अब एक बात ये समझो, अब जो भी नया बच्चा पढ़ेगा ना वो ये सोचेगा कि सर ये है क्या चीज़, ये पॉसिबल और ये बेसिक है क्या चीज़। ठीक, देखो एक बात समझना, कोई भी कंक्लूजन, जब हम बात करते हैं स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन मतलब Syllogism के बारे में, तो मैंने आपको बताया कि Syllogism के अंदर हम क्या करेंगे, स्टेटमेंट के बेसिस पर कंक्लूजन को सही या गलत करेंगे। क्लियर? और कोई भी स्टेटमेंट जब सही मानी जाती है, स्टेटमेंट के बेसिस पर कोई भी कंक्लूजन जब सही मानी जाती है जब वो हर कंडीशन में क्या हो, सही हो। ठीक है, मैं एक एग्जांपल देता हूं आपको इसका, ठीक है, उसको एग्जांपल के तौर पे ही समझना, उसको अलग मत समझना, है ना बच्चों। भाई आपसे पूछा गया एक एग्जाम्पल के तौर पे, ठीक है, हंसना मत बिल्कुल भी, ठीक है, पहले हंस रहे हो देख लो। मैंने बोला कि आपसे पूछा गया कि रीजनिंग के टीचर कौन, ठीक, तो आपने बोला कि सर एक्स सर जो है ना, एक्स, मैं अपना नाम नहीं ले रहा, मैंने एक्स नाम दे दिया, एक्स नाम के जो सर है ना वो रीजनिंग में बेहतरीन है, उनसे बढ़िया कोई है ही नहीं। क्लियर है बच्चों? ठीक, मतलब जो एक्स नाम के सर है वो बेस्ट है। क्लियर? लेकिन एक बच्ची आई मेघा, उस बच्ची ने भी एक्स नाम के सर की क्लास ली, ठीक है, लेकिन जब उससे फीडबैक लिया गया रीजनिंग का तो उसने जो मार्क्स दिए वो दिए 5 में से 1 नंबर। कितना दिया बच्चों? 5 में से 1 नंबर। तो क्या मैं एक्स को बेस्ट बोलूंगा? नहीं बोल सकता ना। बेस्ट का मतलब क्या है? जो हर कंडीशन में क्या है बच्चों, बेस्ट है, मतलब आपके लिए भी बेस्ट है, उनके लिए भी बेस्ट है, हर जगह बेस्ट है, उसे मैं क्या बोलूंगा बच्चों? बेस्ट बोलूंगा। तो कोई भी कंक्लूजन कब सही मानी जाएगी? जब वो हर कंडीशन में क्या हो, सही हो। क्लियर? मतलब बेसिक में भी सही हो और पॉसिबल में भी सही हो। बात क्लियर है बच्चों? इसलिए हमें आवश्यकता पड़ती है बेसिक और पॉसिबल की। लेकिन जब हम बात करते हैं ना एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, एग्जाम में हमारे पास ना एक लिमिटेड टाइम है, ठीक। उस लिमिटेड टाइम के अंदर हमें ना मैथ्स भी करनी है, रीजनिंग भी करनी है, इंग्लिश भी करनी है, जीके भी करनी है, सारा का सारा सिस्टम जो है ना वो ख़त्म करना है। डन है? उस कंडीशन में अगर मैं दोनों ही प्रकार के डायग्राम बनाने लग गया तो जो समय होगा ना मेरे पास वो काफ़ी ज़्यादा लग जाएगा। क्लियर? तो मैं एक सिंपल सा काम करूंगा यहाँ पर कि मैं किसी स्टेटमेंट के लिए सिर्फ यूज़ करूंगा किसका, बेसिक डायग्राम का, और जो पॉसिबल डायग्राम से संबंधित बातें हैं उनको अपने माइंड में रखते हुए क्वेश्चन के ऊपर अप्रोच करने का प्रयास करूंगा। कोई दिक्कत है? क्लियर? आप देखेंगे कि all no some some not, यहां पर सिर्फ मैं आपको बता रहा हूं कि पॉसिबल का मतलब क्या होता है। आप देखेंगे आगे की तरफ कि मैं कहीं पर भी पॉसिबल डायग्राम का यूज जो है आपको नहीं करवाऊंगा, और विदाउट आप पॉसिबल डायग्राम के अपने क्वेश्चंस को 100% एक्यूरेसी के साथ कर पाएंगे। क्लियर है बच्चों? डन है? यहां पर सिर्फ ये आपको समझाने का हिस्सा है कि अगर मान लो आपने गलती से कोई किताब उठा ली और उसमें आपको पॉसिबल डायग्राम गलती से दिख गया, तो आते ही आप मुझसे पूछोगे सर आपने हमें ना गलत पढ़ाया। मैं बेटा क्या गलत पढ़ाया? कि सर हमने वहाँ पर है ना ऑल के लिए दो डायग्राम पढ़े थे और आपने तो हमें एक ही पढ़ाया। क्लियर? तो उन बातों को मैं इस तरीके से दो हिस्सों में डिवाइड कर सकता हूँ। कोई डाउट है बच्चों? क्लियर? अब एक बात समझो, जैसे कि एक काफ़ी बेसिक सी बात है, काफ़ी बेसिक सी बात। यहाँ ना मैंने एक स्टेटमेंट लिखी ऑल ए आर बी, ठीक है। इस ए को बोलते हैं बच्चों सब्जेक्ट और इसे हम क्या बोलते हैं बच्चों, प्रेडिकेट। क्लियर? अब मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था कि बच्चों आप जो एग्जाम दे रहे हैं वो दे रहे हैं या तो एसएससी का या डीएसएसबी का या केवीएस या एनवीएस या फिर किसी कंपटीशन का, मतलब किसी एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी आप कर रहे होंगे। क्लियर? उस कंडीशन में अगर मैं बात करूं तो आपके एग्जाम में बच्चों थ्योरी वाला पार्ट नहीं पूछा जाता, तो इसको क्या बोलते हैं क्या नहीं बोलते आप मत याद रखिए। डन है? आप सिंपल सी एक बात याद रखें, इन्हें हम क्या बोल देंगे बच्चों, एलिमेंट्स बोल देंगे। क्या बोल देंगे बच्चों? एलिमेंट्स। कोई दिक्कत है? ए क्या है, बी क्या है, दोनों ही एलिमेंट्स हैं, और जो एलिमेंट्स हैं वो हर क्वेश्चंस में क्या हो सकते हैं बच्चों, चेंज हो सकते हैं। जितने भी एलिमेंट्स हैं उनको हर क्वेश्चन में क्या करा जा सकता है बच्चों, चेंज करा जा सकता है। बात क्लियर है बच्चों? क्लियर? अब मैं इन डायग्राम्स के बेसिस पर आपको कुछ कंक्लूजन्स लिख के दे रहा हूं, ठीक है। आप मुझे एक सिंपल से तरीके से मतलब सोच कर ये बताएंगे कि दिए गए कंक्लूजन में से कौन सा कंक्लूजन सही है और कौन सा कंक्लूजन गलत है। मैं कुछ कंक्लूजन्स लिखूंगा आपके सामने, आपको मुझे पता करके बताना है कि कौन सा कंक्लूजन सही है कौन सा कंक्लूजन गलत है। डन है बच्चों? ठीक। मान लो मैंने एक कंक्लूजन लिखी, फर्स्ट कंक्लूजन लिखी है बच्चों all A are B, second लिखी है बच्चों सब ए आर बी, आगे लिखिए बच्चों ऑल बी आर ए, और उसके बाद लिखा है बच्चों सम बी आर ए। आपको मुझे पता करके बताना है कि दिए गए कंक्लूजन में से दिए गए डायग्राम्स पर कौन सा सही होगा, कौन सा गलत होगा। चार कंक्लूजन आपको विजिबल होंगे पीछे की तरफ, बच्चों दिखाई दे रहे हैं। तो पूछा गया कि कौन सा कंक्लूजन सही है, कौन सा कंक्लूजन गलत है, और कोई भी कंक्लूजन कब सही होगा, जब वो बेसिक में भी सही हो और साथ के साथ पॉसिबल में भी सही हो। अगर कोई कंक्लूजन कहीं पर भी गलत हो गया, इसका मतलब वो गलत है। आ रही है बात समझ में? डन है? कौन सा सही है बच्चों?
First, last and
First and last. कितने प्रतिशत भारतीय फर्स्ट और फोर्थ को सही बता रहे हैं? Raise your hand.
C भी है, दोनों फिगर्स के साथ साथ सी भी है।
मात्र
First, second, first.
कर लो, नीचे हाथ कर लो बेटा, नीचे हाथ कर लो। चलो ध्यान दो, अब मेरे साथ ध्यान दोगे। देखो, अरे देख तो ले, ध्यान से देख देख। फर्स्ट क्या देता है बच्चों? ऑल ए आर बी, ठीक है। सबसे पहले किसी भी कंक्लूजन को मैं कहाँ चेक करूंगा? बेसिक डायग्राम में, क्लियर। अगर कोई कंक्लूजन बेसिक में सही है, उसके बाद उसे मैं कहाँ चेक करूंगा? पॉसिबल में। और अगर कोई कंक्लूजन बेसिक में भी सही है, पॉसिबल में भी सही है, इसका मतलब वो सही है, डन। लेकिन अगर कोई कंक्लूजन बेसिक में ही गलत हो जाती है तो उसको मैं आगे की तरफ चेक नहीं करूंगा। आ रही है बात समझ में? डन। फर्स्ट कंक्लूजन बोलता है बच्चों ऑल ए आर बी, क्या सारे ए बी है क्या? है, बहुत बढ़िया। अब इसको मैं कहाँ चेक करूंगा बच्चों? पॉसिबल में। पॉसिबल में क्या रिलेशन दिया है ए और बी का? इक्वल का। तो यहाँ अगर इक्वल का रिलेशन दिया है तो इक्वल का मतलब मैंने बताया था कि सारे ए जो है वो भी बी हो सकते हैं, सारे बी जो है वे भी हो सकते हैं। तो फर्स्ट कंक्लूजन क्या हो गया बच्चों आपका? सही हो गया। किसी को डाउट है इस पे? किसी को डाउट? क्लियर। सेकंड कंक्लूजन क्या बोलता है बच्चों? Some A R B. Some A R B को सबसे पहले मुझे कहाँ चेक करना है? बेसिक डायग्राम में, और उसके बाद कहाँ चेक करूंगा? पॉसिबल में। सम ए आर बी क्या सही है आपका? कितने कह रहे हैं सम
नो।
जब ऑल हो गया तो सम नहीं होगा ना।
ए आर बी? देखो एक बात समझो, बहुत बढ़िया बात है, बिल्कुल ठीक कहा आपने। देखो एक बात समझो बेटा, समझो बेटा, समझ समझ गहराइयों को, ठीक है। देख एक बात समझ, मैं एक एग्जाम्पल रख रहा हूं आपके सामने, ठीक है। जो भी स्टेटमेंट में दिया जाए वो हमें 100% ट्रू मानना होता है, चाहे वो जनरली फैक्ट से अलग ही क्यों ना हो। ऐसा मैंने बताया था। मैं बोलूं ऑल गर्ल्स are intelligent, सारी लड़कियां क्या होती है? इंटेलिजेंट होती है, होती है ना?
मैं स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग बात कर रहा हूं, तुम जनरली मत सोचो, डन है। मैं अगर आपसे पूछूं कि ऑल गर्ल्स are intelligent, क्या ये बात हमने एक बार सही मान ली, मान लो, ठीक है। अब अगर सारी लड़कियां इंटेलिजेंट है तो क्या कुछ लड़कियां इंटेलिजेंट नहीं होंगी? होंगी ना। क्यों होंगी? क्योंकि सारी है तो कुछ तो होंगी। इसका मतलब क्या हुआ कि जिनके बीच में ऑल का रिलेशन बनता है उनके बीच में डेफिनेटली किसका रिलेशन बनता है बच्चों? सम का। जिनके बीच में ऑल का रिलेशन बनेगा उनके बीच में डेफिनेटली किसका रिलेशन बनेगा बच्चों? सम का। तो अगर मैं बोल रहा हूं कि ऑल ए आर बी सही है तो मैं डेफिनेटली ये भी बोल सकता हूं कि सम ए आर बी जो है वो भी क्या होगा? सही होगा। अगर ऑल सही तो सम जो है वो भी ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा बेटा? सही हो जाएगा। मतलब मैं यहां पर ये बोल सकता हूं कि all is followed by some, all is followed by some, all is followed by some का मतलब कि जिनके बीच में ऑल का रिलेशन बनता है उनके बीच में डेफिनेटली किसका रिलेशन बन सकता है बच्चों? सम का रिलेशन तो बन ही सकता है। तो फर्स्ट कंक्लूजन क्या हो गई बच्चों? सही हो गई। सेकंड बोलता है बच्चों सम ए आर बी, ये भी हमने सही कर दी। अब थर्ड के बारे में अगर मैं बात करूं, third all B R A, क्या ये सही है? और अगर कोई कंक्लूजन बेसिक में ही सही गलत हो जाए तो क्या उसको हम आगे चेक करेंगे? तो क्या हो गया बच्चों? थर्ड अनफॉलो हो गया, है ना, अनफॉलो हो गया। फोर्थ बोलता है बच्चों, फोर्थ कंक्लूजन में बोल दिया सम बी आर ए, क्या कुछ बी ए है क्या? देखो ये सारा का सारा प्लॉट किसका है और बी के कुछ क्षेत्र पर किसने घर बनाया है? ए ने। अब जिस क्षेत्र पर ए ने घर बनाया है वो एक्चुअल में है किसका? बी का। तो मैं अगर ये बोलना चाहूँ कि कुछ बी जो है वे क्या है? ए बी है, तो डेफिनेटली सही होगा। और अगर कोई कंक्लूजन बेसिक में सही हो जाए तो उसे हम कहाँ चेक करते हैं? और पॉसिबल में क्या रिलेशन दिया बच्चों इनके बीच में? इक्वल का। और जब इक्वल का रिलेशन दे दे तो ऑल भी सही होता है, और अगर ऑल सही होता है तो डेफिनेटली सम भी क्या हो जाता है आपका? सही हो जाता है। तो सम बी आर ए जो है बच्चों वो भी क्या हो गई आपकी? सही हो गई। डन है बच्चों, क्लियर? अब यहां तक बातें क्लियर है। पहला सही है, दूसरा सही है, फोर्थ सही है। किस किसने बोला था ये? पहला, दूसरा, चौथा किस किस के अनुसार सही था? मात्र 3, 4, 5 और 3, 8, 9, 10 बोल दे भाई, ज़्यादा ज़्यादा 10 भारतीय जो है इस पूरी क्लास में सही है, ठीक है। चलो एक बात समझो, देखो ये जो मैंने आपको बताया ना, ये सारा का सारा कंफ्यूजन क्रिएट करने वाला हिस्सा है, ठीक है। इसको ना मैं छोटे तरीके से बताता हूँ, समझने का प्रयास करना, क्लियर। देखो जब हमने फर्स्ट कंक्लूजन को सही कराया बच्चों ऑल ए आर बी, और जब हमने सेकंड कंक्लूजन को सही कराया सम ए आर बी, तो वहां एक बात नोटिस करो, कि जब मैंने ऑल ए आर बी को सही कराया तो बेसिक डायग्राम में ए क्या था, इनर सर्कल, और बी क्या था बच्चों, आउटर सर्कल। और जब मैंने सम ए आर बी को सही कराया तो उस कंडीशन में भी ए क्या था, इनर सर्कल, और बी क्या था बेटा, आउटर सर्कल। तो यहां से मुझे एक बात समझ में आ गई कि जब भी मैं ऑल के डायग्राम पर इनर सर्कल से आउटर सर्कल पर जाके काम करूंगा, कहां से, अंदर वाले सर्कल से बाहर वाले सर्कल के ऊपर जाके काम करूंगा, तो यदि मेरे कंक्लूजन पर ऑल दिया जाए या फिर सम दिया जाए तो ये दोनों ही बातें क्या हो जाती है बच्चों, फॉलो हो जाती है। डन है? इनर टू आउटर क्या हो गया, ऑल एंड सम दोनों ही क्या हो जाती है, फॉलो हो जाती है। डन है बच्चों? अब जब हमने सम बी आर ए को सही करवाया तो उस कंडीशन में बी क्या था, आउटर सर्कल, ए क्या था, इनर सर्कल। तो यहां से मुझे एक बात और क्लियर हो गई कि जब मैं आउटर से इनर की तरफ आऊंगा तो सिर्फ क्या सही होगा बच्चों, सम सही होगा। जब मैं आउटर से इनर की तरफ आऊंगा तो सिर्फ क्या होगा मेरा सही, सम। अगर आपने ये बातें ध्यान रख ली तो आपको ये दो दो डायग्राम बनाने की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी। अंदर से बाहर ऑल एंड सम, बाहर से अंदर सिर्फ क्या हो गया आपका, सम सही हो गया। कोई दिक्कत है बच्चों? बढ़ सकता हूं आगे भाई, आगे बढ़ सकता हूं?
Yes sir.
चलो बच्चों अब एक बेसिक सी बात और समझो। देखो जब हम बात करते हैं ना ऑल के बारे में, कई बार क्या होगा कि ऑल को ऑल के नाम से रिप्रेजेंट ना करके, मतलब ऑल को ऑल ना बोलते हुए कई और वर्ड्स की हेल्प से रिप्रेजेंट कर दिया जाएगा। जैसे मैं अगर आपको कहूँ ईच ए आर बी, क्या बोल दूँ, ईच ए आर बी, तो ईच ए आर बी बोल दो या ऑल ए आर बी बोल दो, दोनों बातें क्या होती है बच्चों, सेम होती है। या फिर बोल दिया जाए एवरी ए आर बी, तो एवरी ए आर बी बोल दे या ऑल ए आर बी बोल दे, दोनों बातें क्या होती हैं बच्चों, सही होती है। या फिर आपको बोले 100% ए आर बी, तो ईच ए आर बी बोला या एवरी बोला या 100% बोला, तो इन सभी का मतलब क्या होता है बच्चों, ऑल हो जाता है। इन सभी का मतलब क्या है, ऑल है। कोई डाउट है किसी बच्चे को यहाँ तक? सब ठीक है बच्चों? बढ़ सकते हैं आगे? ठीक है, आगे बढ़ते हैं बच्चों। आगे आ जाएंगे हम नो के ऊपर, है ना। किसके ऊपर आ गए बच्चों? नो के ऊपर। क्लियर? अब नो के बारे में जब हम बात करते हैं, नो का मतलब है क्या? कोई रिलेशन नहीं है ना। मतलब जिनके बीच में कोई रिलेशन नहीं है उनके बीच में कैसा रिलेशन हो गया बच्चों? Negative relation. मतलब जब मैं बात कर रहा हूं नो के बारे में तो नो का मतलब क्या निकलता है बच्चों? 100% नेगेटिव रिलेशन। लेकिन जब हमने बात करी ऑल के बारे में तो ऑल में हमारा क्या रिलेशन बना बच्चों? 100% पॉजिटिव, और यहाँ पर कौन सा रिलेशन बन गया? 100% नेगेटिव। आ रही है बात समझ में? मान लो मैंने एक स्टेटमेंट लिखी बच्चों और मैंने बोला नो ए आर बी, कोई भी ए क्या नहीं है, बी नहीं है। क्लियर? इसको है ना मैं डायग्राम की हेल्प से रिप्रेजेंट करना चाह रहा हूँ। ठीक, ये मैंने एक डायग्राम ड्रॉ करा ए के लिए और ये मैंने एक डायग्राम ड्रॉ करा बच्चों बी के लिए, और क्योंकि इन दोनों में कोई रिलेशन नहीं है तो मैंने क्या करा, इन दोनों को एक दूसरे से अलग अलग रखा। मतलब चाहे तो मैं बोल दूं नो ए आर बी, चाहे तो मैं बोल दूं नो बी आर ए, चाहे तो मैं बोलूं नो ए आर बी, चाहे तो बोलूं मैं नो बी आर ए, दोनों बातें यहाँ पर क्या हो सकती है आपकी सेटिस्फाई हो सकती है। क्लियर? बात समझ पा रहे हैं आप मेरी? डन है? तो नो की स्टेटमेंट के लिए हमने इस तरीके से डायग्राम ड्रॉ करा। लेकिन अगर मान लो मैं कंक्लूजन लिखूं आपके सामने, some A are not B, क्या ये सही होगा? मैंने बोला स्टेटमेंट में नो ए आर बी और फिर कंक्लूजन में पूछ लिया कि इन डायग्राम्स के बेसिस पर मुझे बताओ कि some A are not B जो है वो क्या सही होता है। मतलब अगर नो ए आर बी है, मतलब कोई भी अगर बी नहीं है, तो some A are not B जो है बच्चों वो भी क्या होगा आपका, सही होगा। मतलब जिस तरीके से मैंने आपको बोला था कि all is followed by some, मतलब कहने का तात्पर्य मेरा क्या हुआ कि जिनके बीच में ऑल का रिलेशन होता है उनके बीच में डेफिनेटली किनका रिलेशन होता है, सम का। वैसे ही मैं यहाँ पर बोल सकता हूँ कि जिसके बीच में बच्चों नो का रिलेशन बनेगा उसके बीच में डेफिनेटली किसका रिलेशन बन जाएगा, सम नोट का। मतलब मैंने बोला कि कोई भी लड़का लड़की नहीं है, और अगर कोई भी लड़का लड़की नहीं है तो कुछ लड़के जो हैं वो भी क्या नहीं होंगे, लड़की नहीं होंगे। आ रही बात समझ में? समझ गए? अगर लड़कियां नहीं समझी तो लड़कियों वाली साइड से करके दिखाऊं इस एग्जाम्पल को कि कोई भी लड़की लड़का नहीं है, अगर कोई भी लड़की लड़का नहीं है तो कुछ लड़कियां जो हैं वो भी क्या नहीं होंगी, लड़की नहीं, लड़का नहीं होंगी। डन है बच्चों? आ रही है बात समझ में? कोई दिक्कत है किसी बच्चे को? बढ़ सकते हैं आगे। क्लियर? अब एक बात और समझ लो, जिस तरीके से हमने बात करी थी ऑल के बारे में कि भाई ऑल को इन वर्ड्स की हेल्प से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, वैसे हम बात कर सकते हैं बच्चों किसके बारे में, नो के बारे में। ठीक, नो को कई बार बोला जाता है ऑल नोट। क्या बोला जाता है? All note. All note का मतलब क्या कि मान लो मैंने एक स्टेटमेंट बोली नो ए आर बी और फिर इसी स्टेटमेंट को बोल दिया all A are not B, बात तो सेम ही है ना। ठीक, कि मैं जब जानता हूं नो के बारे में कि नो का मतलब क्या है, 100% नेगेटिव रिलेशन, तो अगर मैं बोल दूं all A are not B तो ये भी किसके बारे में बात कर रहा है बच्चों, 100% नेगेटिव रिलेशन के बारे में। आ रही है बात समझ में? कोई दिक्कत है बच्चों? मैडम, मैथ्स वाली मैडम, ठीक है सब ठीक है। आगे बात करते हैं और समझते हैं कि और क्या हो सकता है। डन है?
आगे आ जाता है बच्चों सम। भाई सम का मतलब क्या होता है रे? सम का मतलब बता सकता है कोई बच्चा? है कुछ, और कुछ का मतलब ऐसे खेलते रहो है, सम कुछ सम कुछ करते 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 है। सम का मतलब क्या है बच्चों? 0% से अबव लेकिन 100% से बिलो। क्लियर? 100% से बिलो, 0% से अबव का जितना भी पोर्शन है वो सारा का सारा पार्ट किसका हो जाता है बच्चों? सम का हो जाता है ना। क्लियर? मान लो मैंने आपके सामने एक स्टेटमेंट लिखी है बच्चों, सम ARB, और इसका डायग्राम मैं एक बार समझना चाह रहा हूँ कि इसका डायग्राम जो है ना वो किस तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं। क्लियर? देखो ये हमने एक डायग्राम ड्रॉ करा है बच्चों ए, और बोला गया ए का कुछ पार्ट क्या है बच्चों? बी है। ठीक, तो अगर ए का कुछ पार्ट बी होगा तो इस पोर्शन को मैं क्या बोल दूंगा बच्चों कि इस पोर्शन को हमने क्या बोला है? सम ARB बोला है। क्लियर? चाहे तो मैं इसको सम ARB बोल दूं, चाहे तो मैं इसको सम BRA बोल दूं, दोनों ही बातें क्या है बच्चों? सेम है। क्लियर? अब कोई भी बच्चा अगर पहली बार Syllogism पढ़ रहा है वो शायद है ना एक चीज को लेकर डाउटफुल हो सकता है कि सर आप ये बता दो आप क्या चाह रहे हो। ठीक, बोल सकता है भाई, कोई भी बच्चा बोल सकता है, किसके मुंह को हम रोक सकते हैं। ठीक है भाई, मैंने पूछा उससे बेटा क्या हुआ, तो वो कह रहा है सर आपने सम के बारे में यहाँ भी बताया और सम के बारे में आपने यहाँ भी बताया, तो हमें क्वेश्चन में किसे ड्रॉ करना है ये हमसे पूछ सकता है। मतलब एक बच्चा पूछ सकता है इस तरीके का क्वेश्चन। बच्चों देखो, कोई भी स्टेटमेंट आए, कोई भी स्टेटमेंट आने के बाद सबसे पहले हम उसका क्या ड्रॉ करते हैं बच्चों? Basic diagram. वो जो बेसिक डायग्राम था वो किसके लिए था? ऑल के लिए। और ये जो बेसिक डायग्राम है बच्चों ये किसके लिए है? सम के लिए। कोई डाउट? क्लियर? ये जो बेसिक डायग्राम है ये किसके लिए है बच्चों? सम के लिए। और वो किसके लिए था? ऑल के लिए। डन बच्चों? ठीक, कोई दिक्कत है यहाँ तक? तो सम ARB बोल दूं, सम BRA बोल दूं, दोनों बातें क्या होंगी आपकी? सही होंगी ना? कोई डाउट तो नहीं है यहाँ पर? क्लियर? अब एक बात समझो, कई बार क्या होगा, सम को सम ना बोलते हुए बोला जाएगा at least some ARB, many ARB, ठीक, एट मोस्ट ARB, ठीक, few ARB, little ARB, generally ARB, ठीक है। इन सभी वर्ड्स का मतलब क्या होता है? सम ARB होता है। और ये बात समझ में? कभी अगर ये क्वेश्चन में दिख जाए तो आप कंफ्यूज हो जाए, तो उस कंफ्यूजन से बचने के लिए मैंने पहले ही आपको मतलब क्लियर कर दिया कि सम का मतलब 0% से ऊपर और 100% से नीचे। जैसे मैं अगर बात करूं मैनी, मैनी का मतलब क्या होता है?
बहुत सारे लेकिन सारे तो नहीं ना, बहुत सारे लेकिन सारे तो नहीं ना। अब बहुत सारे जो है वो 0% से तो अबव है, लेकिन 100% से तो बिलो है, तो किसका पार्ट हो गया? सम का। फ्यू का मतलब क्या? कुछ, कुछ का मतलब क्या? नहीं जानते, लेकिन क्या हो गया? सम हो गया। आ रही बात समझ? डन बच्चों, कोई डाउट यहाँ तक? क्लियर है? आगे बढ़ सकते हैं। क्लियर है बच्चों? मान लीजिए मैंने एक स्टेटमेंट लिखी, some A are not B, कुछ ए जो है वे क्या नहीं है, बी नहीं है। इसको मैं दो तरीके से रिप्रेजेंट कर सकता हूँ। एक मैंने डायग्राम ड्रॉ करा बच्चों ए, ठीक है, और फिर मैंने बोला कि कुछ ए जो है वे क्या नहीं है, बी नहीं है। तो मैंने क्या करा बच्चों, इस बात को रिप्रेजेंट करने के लिए ए का कुछ पोर्शन जो है ना वो क्या कर दिया, हाईलाइट कर दिया। क्या कर दिया? हाईलाइट कर दिया। और इस हाईलाइट पोर्शन को मैंने क्या बोल दिया कि ये कुछ ए जो कि हाईलाइट पोर्शन में आपको दिखाई दे रहे हैं, ये कभी भी क्या नहीं हो सकते, बी नहीं हो सकते। एक तरीका तो ये है सम नोट के लिए, और दूसरा तरीका ये है कि बच्चों मैंने ये डायग्राम बनाया ए और ये डायग्राम मैंने बनाया बी, जो दोनों में इंटरसेक्ट हो रहा था उसको तो मैंने बोला है सम ए आर बी, और जो दोनों में इंटरसेक्ट नहीं हो रहा उसको मैंने क्या बोल दिया, some A are not B. कोई दिक्कत है बच्चों? स्टेटमेंट बोल दी बच्चों, फर्स्ट स्टेटमेंट बोलती है all the harmoniums are instruments, and second statement इसने बोली है all the instrument are flutes. क्या बोल दी बच्चों? All the instruments are flutes. अब कंक्लूजन में पूछा कि all the flutes are instruments, and second conclusion है बच्चों all the harmoniums are flutes, all the harmoniums are flutes. ये हमारी सेकंड कंक्लूजन हमें दी गई है, ठीक है बच्चों। इसमें से पता करना है कि कौन सा सही है कौन सा गलत है। डन है बच्चों? देखो एक बात समझो, सबसे पहले हम इसका डायग्राम बनाना सीखेंगे। फर्स्ट स्टेटमेंट बोल दी बच्चों all the harmoniums are instrument, सभी हारमोनियम क्या है, इंस्ट्रूमेंट है। ये हारमोनियम बोल दिया और सभी हारमोनियम क्या बताए हैं बच्चों, इंस्ट्रूमेंट। डन है। और अगला बोला है स्टेटमेंट कि all the instruments are flutes, सभी इंस्ट्रूमेंट्स क्या है, फ्लूट्स हैं। तो जितने भी इंस्ट्रूमेंट होंगे वे सभी किसके अंदर आ जाएंगे बच्चों, फ्लूट्स के अंदर। जितने भी इंस्ट्रूमेंट होंगे सभी किसके अंदर आ गए, फ्लूट्स के अंदर। डन है बच्चों? फर्स्ट कंक्लूजन बोल दिया all the flutes are instrument. Clear भाई? फ्लूट कहाँ पर है, बाहर की तरफ, और इंस्ट्रूमेंट कहाँ पर है, अंदर की तरफ। मैंने आपको क्या बताया था कि जब आप आउटर टू इनर आएंगे तो सिर्फ क्या सही होगा, लेकिन यहाँ पर क्या दिया है तो क्या हो गया, अनफॉलो। आ रही है बात समझ में? डन। सेकंड कंक्लूजन बोल दिया बच्चों, all the harmoniums are flutes, सभी हारमोनियम्स क्या हैं? फ्लूट्स हैं। हारमोनियम क्या है बच्चों? इनर सर्कल, और फ्लूट्स क्या है बच्चों? Outer circle. और हमें पता है कि जब हम inner circle to outer circle जाते हैं तो किसका रिलेशन बनता है बच्चों? ऑल का भी और सम का भी। यहाँ पर क्या दिया है? ऑल। तो सेकंड कंक्लूजन क्या हो गई बच्चों? फॉलो हो गई। कोई डाउट है? सेकंड कंक्लूजन क्या हो गई बच्चों? फॉलो। क्लियर? बात समझ में आ रही है सभी को? पक्का? बढ़े फिर आगे। चलो एक क्वेश्चन और लेते हैं। एक क्वेश्चन बोला बच्चों, some mangoes are yellow. Question बोल दिया some mangoes are yellow, statement बोलती है some mangoes are yellow, some tixo are mangoes, ठीक है। और फर्स्ट कंक्लूजन बोल दिया बच्चों, some mangoes are green, some mangoes are green, और अगला बोल दिया टिक्सो is a yellow, टिक्सो जो है वो क्या है? येलो है। क्लियर? ये हमें क्वेश्चन दिया है, हमें पता करना है बच्चों कौन सा सही है कौन सा गलत है, कौन सा सही है कौन सा गलत है। दोनों गलत है। चलो बच्चों देखो, फर्स्ट कंक्लूजन बोलता है बच्चों सम मैंगोज are green, ठीक, sorry some mangoes are yellow, ठीक है। फर्स्ट स्टेटमेंट बोल दी सम मैंगोज are yellow, और सेकंड बोल दी बच्चों सम टिक्सो आर मैंगोज, कुछ टिक्सो क्या है बच्चों? मैंगो। ये हमने बना दिया टिक्सो, है ना, क्लियर। अब कंक्लूजन बोलता है बच्चों first some mangoes are green, क्या ग्रीन के बारे में कोई बात करी गई है? तो जिसके बारे में कोई बात नहीं करी गई क्या उसका कोई कंक्लूजन मैं निकाल सकता हूँ? और जिसका कोई कंक्लूजन नहीं निकाल सकता उस कंडीशन को क्या बोलते हैं? डाउटफुल। और डाउटफुल किसका पार्ट होता है? कांट से, और कांट से को भी हम क्या बोल सकते हैं? अनफॉलो। तो जो फर्स्ट कंक्लूजन है बच्चों वो क्या हो गई? अनफॉलो, है ना। फर्स्ट कंक्लूजन क्या हो गई? अनफॉलो। आगे बोलता है बच्चों टिक्सो is a yellow, क्या टिक्सो और येलो में कोई रिलेशन है क्या? तो ये भी क्या हो गया? अनफॉलो। क्लियर। अब टिक्सो क्या होता है, क्या पूछ रहे हो? टिक्सो नीम की निबोरी खाइए, कड़वी होती है, समझो। देखो मुझे जो लगता है ना, जो बच्चों के डाउट्स आएंगे यहाँ पर वो क्या क्या आएंगे। सबसे पहला डाउट जो है ना बच्चों को ये आ रहा होगा कि सर इस डायग्राम को क्या ऐसे नहीं बना सकते हैं?
कौन कौन सोच रहा है ऐसा? Raise your hand ईमानदारी से। क्या इस डायग्राम को ऐसे नहीं बना सकते क्या? सोचा होगा कईयों ने, क्लियर? कईयों ने हाथ उठा लिया, कईयों ने नहीं उठाया। डला बच्चों? देखो अगर मैं ऐसे करता हूं ना, ठीक, तो बच्चों ऐसा डायग्राम बनाने से टिक्सो और येलो के बीच में क्या बन जा रहा है? रिलेशन बन जा रहा है। लेकिन हमें अगर हम बात करें स्टेटमेंट में क्या टिक्सो और येलो के बारे में रिलेशन दिया है? नहीं दिया। तो हमें एक बात याद रखनी है, जब भी हम Syllogism के क्वेश्चंस करेंगे तो हमें क्या करना, मिनिमम ओवरलैपिंग करनी है। क्या करनी है बच्चों? Minimum overlapping. Minimum overlapping का मतलब जो क्वेश्चन में स्टेटमेंट में कहा गया है हमें सिर्फ उतना ही करना है, अपनी तरफ से कुछ भी अज्यूम करके नहीं चलना। डन है? जो हमें कहा गया है हम सिर्फ उतना ही करेंगे, अपनी तरफ से कुछ भी अज्यूम करके नहीं चलेंगे। बात समझ पा रहे हैं? अगर हमें यहाँ पर टिक्सो और येलो में कोई रिलेशन नहीं दिया तो ये डायग्राम हम इस तरीके से ड्रॉ नहीं कर सकते। बात समझ पा रहे हैं? ठीक। सेकंड कंक्लूजन बोल दिया टिक्सो। मैं अगर दूसरा डाउट करूं, डाउट जो दूसरा आया होगा बच्चों को वो ये आया होगा, सर ग्रीन के बारे में तो कुछ बताया ही नहीं गया। ठीक, मैंने अभी बताया कि जिसके बारे में ना बताया गया हो, ठीक, उस कंडीशन को हम क्या बोलते हैं? कांट से। क्या बोलते हैं? कांट से। डन। और कांट से जो है बच्चों वो भी किसका पार्ट होता है? अनफॉलो होगा। कोई दिक्कत है? सब ठीक है, बढ़ सकते हैं आगे। और क्वेश्चन जो है मैं आपके साथ अगली क्लास में लेके चलूंगा। आज के लिए धन्यवाद, thank you.